अगर HA एक acid है और ये अपना ये proton अतिया करे तो पीछे सिर्फ इस bond में मौझूद ये जामनी electron A बरबाकी रह जाएंगे और A- बना देंगे इसका मतलब ये हुआ कि HA का conjugate base A- है अगर A- मुस्तेहकम या stable है तो बहुत इमकान है कि HA अपना ये proton डोनेट कर देगा लहाज़ अगर आप compound की acidity मालूम करना चाहते हैं तो आपको conjugate base की stability को देखना होगा जितना ज्यादा stable conjugate base होगा इतना ही ज्यादा इमकान होगा कि acid अपना proton अतिया करें इसलिए जितना ज्यादा stable conjugate base होगा इतना ही ज्यादा acid ताकत वर होगा चलें इस concept का इस्तमाल करते हुए नीचे मौजूद इन चारो compound को देखते हैं तो हम मीधेन से शुरू कर लेते हैं इस मीधेन पर मौजूद इस proton का PKA तकरीबन 48 होता है अमोनिया के इस proton का PKA तकरीबन 36 होता है अब अगर हम पानी के बात करें तो इस proton का PKA तकरीबन 16 होता है और आखिर में हाईडरो फ्लोरिक एसेड यहनी के HF का proton यह वला proton इसका PKA तकरीबन 3 होता है हम जाते हैं के PKA की वैलियू जितनी कम होगी इतना ही ज्यादा एसे टाकतवर होगा तो यहाँ अब हम जब सीधे हाथ की तरफ जाते हैं तो हम क्या देखते हैं के यहाँ पर PKA की वैलियूज में कमी आ रही है पहले 48 ना पिर 36 हो गया पिर 16 और अब 3 लहाज़ा जब हम सीधे हाथ की तरफ जाते हैं तो यहाँ हम एसेड की ताकत में इजाफा देखते हैं तो HF इन चारों में से ज़्यादा ताकत वर एसेड होगा और अगर HF इन चारों में से सबसे ज़्यादा ताकत वर एसेड है तो HF के पास लाजमी तोर पर सबसे ज़्यादा स्टेबल कॉंजुगेट बेस भी होगी तो चले अब इन चारों कमपाउंड की कॉंजूगेट बेस के बारे में सोचते हैं और चले नीचे चलते हैं यहाँ पेरे पास जगा नहीं थी तो ज़रा नीचे चलते हैं अगर हम मीथेन से ये प्रोटॉन ले ले तो पीछे सिर्फ ये अलेक्टरॉन कार्बन पर रह जाएंगे तो कार्बन पर नेगटिव वन फॉर्मल चार्च जा जाएगा अब अगर हम अमोनिया से ये प्रोटॉन ले ले तो पीछे सिर्फ ये अलेक्टरॉन नाइट्रोजन पर रह जाएंगे तो पीछे सर्फ ये elektrons oxygen के पास रह जाएंगे और फिर oxygen पर negative 1 formal charge जाएगा इसी तरह अगर हम इसमें से ये proton निकाल दें तो पीछे सर्फ ये elektrons fluorine के पास बच जाएंगे और fluoride anion बन जाएगा हम पहले से जानते हैं कि इन चारों में से HF सबसे ज्यादा ताकतवर acid है और सबसे ज्यादा ताकतवर acid के पास सबसे ज्यादा stable conjugate base भी होना जरूरी है लहाज़ा fluoride anion सबसे ज्यादा stable conjugate base होगा तो जब हम सीधे हाथ की तरफ जाएंगे तो stability में इसाफा हो रहा होगा stability में इसाफा होगा हम conjugate base की stability में इसाफा कर रहे होते हैं और हम एस trend की वजाहत इस element को देख कर सकते हैं जिसके पास negative charge है ना इसके carbon के पास negative charge है तो यह सबसे कम stable conjugate base होगा फिर हम negative charge के साथ मौझूद इस nitrogen पर चलते हैं तो इधर हम थोड़ा और stable हो जाएंगे, फिर negative 1 charge वाले oxygen की विगर हम बात करें, तो यहां हम मजीद stable हो जाएंगे, और फिर आखर में हम negative charge के साथ मौझूद इस fluorine पर चलें, तो यहां यह हमारे पास सब से ज्यादा stable conjugate base होगा, यह trend यार उजहान बिल्कुल periodic table में मौझूद electronegativity के trend जैसा है, तो अगर आप periodic table में carbon, hydrogen, oxygen और fluorine को देखें, कि जैसे जैसे आप periodic table में सीधे हाथ की तरफ जाते हैं, तो आप यह जानते हैं कि electronegativity में इजाफा हो रहा होता है, जिसमें fluorine सबसे ज्यादा electronegative होता है, और सबसे ज्यादा electronegative element electrons को सबसे ज्यादा अपनी तरफ खेंचता है, या attract करता है, इसे अपने गिर्द electrons का मौझूद होना बहुत पसंद होता है, इसलिए ये बात समझ में आती है कि fluorine negative charge को stable करने में बहुत माहर होता है, और यही चीज़ इसे सबसे ज्यादा stable conjugate base बनाती है, अगर ये fluoride anion सबसे ज्यादा stable conjugate base है, तो इसका मतलब यह हुआ कि लाजमी तोर पर HF सबसे ज्यादा ताकतवर acid है, लिहाँसा जब भी आप acid की ताकत के बारे में सोचें, तो आप conjugate base की stabilization के बारे में, और साथ में इन मुक्तलिफ factors के बारे में भी सोचें जो इसे stable बना सकते हैं, और electro negativity इन factors में से एक एहम अंसर है जिसके बारे में आपको जरूर सोचना होगा,